नमस्कार दोस्तों, मैं Manish कुमार आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गेहूं की खेती कैसे की जाती है और इसके बारे में कुछ अच्छी अच्छी डिटेल बताऊंगा। तो वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहना और चैनल को लास्ट में सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और एक लाइक ज़रूर कर देना। दोस्तों, आप जैसा कि बैकग्राउंड में देख पा रहे हो ये गेहूँ का खेत है। तो चलिए मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट डिटेल बताता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो ये पूरा गेहूं का खेत है और ये इसके पास वाला भी गेहूं का खेत है। इस तरफ भी देखोगे तो चारों तरफ गेहूं गेहूं के खेत है। तो चलिए मैं आपको एक पर्टिकुलर पौधे का एनालिसिस करके बताता हूँ। जैसे कि दोस्तों ये खेत के अंदर आ गए हम और ये जो पौधा देख पा रहे हो, ये जो पौधा है जैसे ये केवल एक बीज का, मतलब एक बीज से ये इतना सा पार्ट बना हुआ है, ये एक बीज का पौधा है। तो आपको मैं इसकी जड़ें बताता हूँ कैसी होती है। अभी ये इस तरीके की इसकी जड़ें होती हैं, ये देखो इस तरीके का, ये केवल एक बीज से बना है। इसके बाद ये इसकी जड़ें हो गई और ये इसकी शाखाएं हैं। ये बाद में मतलब बड़े डंठल के रूप में हो जाएगी। अभी ये काफ़ी छोटा है इसलिए इसका जो तना है अभी आपको सॉफ्ट सॉफ्ट सा दिख रहा है और ये इसकी पत्तियां होती हैं, ठीक है। यहाँ से फिर बाद में इन पत्तियों के बीच से ही वो जो हम डांगी बोलते हैं जिससे हमें गेहूँ प्राप्त होता है वो मिलती है। अभी ये इस जब पकने के योग्य होगा तभी इसकी हाइट लगभग इससे दस गुना हो जाएगी, यानी कि अभी ये काफ़ी छोटा है। नेक्स्ट बात करते हैं, जैसे कि अभी ये अभी इसकी जस्ट सिंचाई की है इसलिए ये गीला गीला है। दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हो सेपरेशन, ये जो देख पा रहे हो ये सेपरेशन, ये इसलिए करते हैं क्योंकि इसमें जब पानी पिलाते हैं तो वो एक एक क्यारे में ही रुक जाए और सब पौधों को सफिशिएंट पानी मिल सके। नहीं तो अगर ऊपर जो ढलान स्लोप के कारण सारा पानी नीचे आ जाता है, इसलिए ये सेपरेशन बनाए गए हैं। ये जो आप देख पा रहे हो ये इसको मतलब धोरा बोलते हैं। जिस तरीके से कैनाल होती है ना वैसे ही वह सिस्टम होता है। जैसे कि यहाँ से क्या करते हैं, इसको यहाँ से स्टॉप कर देते हैं, यहाँ से ओपन करेंगे तो इस धोरे में पानी चला जाएगा। यहाँ से इस मिट्टी को यहाँ से उठा के और इसको यहाँ डाल देंगे ताकि ये यहाँ से ब्लॉक हो जाएगा, पानी इसके अंदर चला जाएगा। फिर जैसे ही ये पूरा भर जाएगा, भरने के बाद हम क्या करेंगे, इसको वापस यहाँ से उठा के और वहाँ डाल देंगे ताकि क्या है कि ये वापस प्रॉपर वे में यहाँ हो जाए। फिर ये नीचे की तरफ ऐसे जाता है। यानी कि सिंचाई दो तरीके से होती है, या तो ऊपर से करते आते हैं, जैसे कि ऊपर से इस पिलाते पिलाते नीचे आएंगे, या फिर यहाँ से नीचे से पिलाते हुए ऊपर चलेंगे। दोनों ही पैटर्न ठीक है। इस तरीके से आप देख पा रहे हो जैसे कि ये सेपरेशन किया हुआ है, ये तो मतलब ऐसे आई मीन हॉरिजेंटली है। इसके बाद वर्टिकल भी सेपरेशन किया हुआ है, जैसे यहाँ आके और ये देखो यहाँ से आप इस पॉइंट से आप देख सकते हो ये एक तरफ इस तरफ जा रहा है, ये एक तरफ ये इस तरफ जा रही है और फिर ये एक इस तरफ जा रहा है। ऐसे करके कुल मिला के इसको काफ़ी मतलब हिस्सों में इसे एक खेत को ही डिवाइड किया गया, ताकि मतलब कहने का मतलब मेन पर्पज़ ये है कि हर पौधे को सफिशिएंट पानी मिलना चाहिए। एक चीज़ आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पौधों का कलर थोड़ा येलो ज़्यादा है, ये देखो, और इधर थोड़ा डार्क ज़्यादा है। रीज़न ये है कि इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा बढ़ दी गई है और अत्यधिक ज़्यादा पानी मतलब पिलाने से पौधे येलो हो जाते हैं। ठीक है, एक चीज़ और मैं दिखाता हूँ, जैसे ये पास वाले खेत में आप देखोगे, ये जो कुछ पौधे हैं जिनमें मतलब पानी की वजह से या कुछ रोग हो गया, इसलिए उनकी हाइट काफ़ी कम रह गई है और वो लगभग मतलब ख़त्म से होने वाला है। ये देखो आप यहाँ देख पा रहे होंगे, ये छोटे छोटे, बाकी इस पूरे खेत में अच्छे हैं। नेक्स्ट चीज़ जो जो मतलब गेहूं के खेत में पैदा होने वाला खरपतवार है वो दिखाता हूँ। जैसे कि ये पौधे हैं ना, ये एक्स्ट्रा, ये सब खरपतवार है, इनका कोई यूज़ नहीं है। इसके लिए इसमें वो दवाई भी डालते हैं और निराई गुड़ाई भी करते हैं। इस तरीके से ये गेहूं की खेती होती है। दोस्तों वीडियो अच्छा ज़रूर लगा होगा, एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। जय हिंद, जय भारत।